तमस्कार मित्रों आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन आपसे आगरो और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाई के वीडियो डाले जाते हैं उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं जिससे कोई भी उपाई या शास्त्री जानकारी आपसे चूटता जाए धन्यवाद समस्कार मैं हूँ वैभवन नाच्छर्म और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन दोस्तों जैसा मैंने आप लोगों के साथ वादा किया था कि शनी का जो राशी परिवर्तन हो रहा है धनूर राशी से मकर राशी में जो शनी देवता जा रहे हैं 24 जन्वरी को उसका मैं आपको विस्तरित विवरन जल्दी ही उपलब्द कराऊंगा तो आज हम लोग इसी बारे में बात करेंगे कि बारा राशी के नुसार इसका विस्तार से क्या प्रभाव पढ़ने वाला है और जिन जिन राशी वाले जातक लोगों के लिए शनी की साढ़े साती और ढहिया लग रही है उनके लिए उसका प्रभाव क्या रहेगा और आपको क्या आपकी राशी के नुसार उपाय करना चाहिए उस बारे में हम लोग बात करेंगे तो आज हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं कि शनी देवता करने जा रहे हैं मकर राशी में प्रवेश जानेगे कि इसका क्या रहेगा आपकी राशी के उपर प्रभाव खासतोर पर मिथुन, मकर, धनू और कुम्भ राशी वाले जातक लोगों के लिए शनी देवता मुश्किलें बढ़ाने जा रहे हैं किन चीजों को ले करके आपको सतर करेना चाहिए किन बातों का आपको ध्यान रखना चाहिए करीब तीस साल के बाद साल दोजार चौबिस में दोजार बीस में चौबिस जन्वरी को शनी देवता जो है धनू राशी से निकल करके मकर राशी में चले जाएंगे शनी के राशी परिवर्तन के साथ ही कुछ राशियों पर शनी के बुरे प्रभाव समाप्त होंगे और कुछ राशी वाले जातक लोगों के लिए शनी देवता के प्रखोब जो हैं वो शुरू होंगे ऐसे परिवर्तन को जोतिश शास्त्र में एक महत्वपूर्ण घटना माना गया है क्योंकि इसका कुछ ना कुछ असर सभी राशी के लोगों पर पढ़ता है जोतिश शास के नुसार शनी का बुरा या अच्छा प्रभाव शनी की आपकी कुंडली में क्या इस्थिति है इस बात को देख करके जानकारी की जा सकती है आज हम लोग ये जानेंगे कि आपकी राशी के नुसार शनी देवता का क्या प्रभाव पढ़ने वाला है अगले ढ़ाई साल तक शनी देवता किस तरीके से आपके साथ व्योहार करने वाले हैं जब शनी किसी कुंडली में अनुकूल भाव में होता है तो जातक अच्छी संचार शक्तियों वाला विद्वान बनता है लेकिन जब यह नकरात्मक होते हैं तो इन में सोने को राख में बदल देने की शक्तियां होती हैं दूसरी और यदि यह अनुग्रह कारी हो तो यह जीवन में सौभाग लेकर के आता है जिन पर शनी का अच्छा प्रभाव होता है उनके व्यापार के छेत्र में करियर बनाने की बहतर संभावनाएं होती हैं जो की मशीनरी, चमड़ा, सीमेंट, भठी, लकडी, रवरादी से संबंदित हो सकते हैं लेकिन शनी का बुरा प्रभाव जातक के जीवन में संघर्ष भी लेकर के आता है वे पाचन तंत्र, पेट और आहार नली से जुड़े हुए स्वास्त समस्याओं से पीडित हो सकते हैं इसके साथ ही कोई कानूनी समस्या या धन हानी की इस्तिती भी आपके सामने जीवन में आ सकती है यदि आपकी कुंडली में भी शनी का प्रतिकूल प्रभाव है तो आप जो है कुछ उपाय जो मैं आपको बताऊं उनको आप अपना करके अपने जीवन के दुश प्रभावों से शनी देवता के अशुब प्रभावों से आप मुक्ति पा सकते हैं मकर राशी में शनी गोचर आपके लिए क्या माइने रखता है शनी को एक शिक्षक और कठोर अनुशाशक माना जाता है जो किसी व्यक्ति को जीवन में विभिन अनुभवों के माध्यम से महत्वपूर्ण सबक सिखाता है यह सबक अच्छे या बुरे हो सकते हैं कहा जाता है कि शनी सबसे अच्छा गुरू होता है शनी जब भी मकर राशी में प्रवेश करता है तो एक अद्भुद सहियोंग होता है मकर राशी को समस्त राशीों का पिता भी जोतेशास्टर में कहा जाता है क्योंकि यह लोगों को योजना बनाने के बाद अपने तरीके से काम करवाता है इसलिए जब शनी देवता स्वेम की अधिकारिक और अनुशाशन की राशी में आएगा तो यह अपनी राशी में ब्रहमांडिये घटना की तरह होगा धनुराशी में पारगमन पूरा करने के बाद 23 जन्वरी की रात में 23 जन्वरी 2020 को रात में लगभग 10 बज करके 27 मिनट पर शनी देवता मकर राशी में प्रवेश करेंगे इसके बाद 10 मई 2020 से लेकर के 29 सितंबर 2020 तक यह शनी देवता वहाँ पर वक्री रहेंगे शनी का यह ट्रांजिट शनी का यह पारगमन 28 अप्राइल 2022 तक रहने वाला लगबग लगबग धाई साल जो है शनी देवता किसी एक राशी में रहते हैं मकर राशी में शनी का गोचर कुछ राशीओं के लिए तो अनुकूल होगा लेकिन कुछ के लिए बहुत प्रतिकूल भी होने वाला है तो आट यह जानते हैं कि यह पारगमन किस राशी पर क्या प्र्रभाव देगा आप बात कर लेते हैं तुलाराशी की तुलाराशी के जातक लोगों की जन्म कुंडली में शनी देवता चोथे और पांचवे घर के स्वामी होते हैं और इस ट्रांजिट के दौरान आपकी कुंडली के हिसाब से चोथे घर में शनी देवता गोचर करेंगे नए साल में आपक अंगर्च बहुत होगा मेहनत बहुत होगी आपके लिए वांचित परणाम प्राप्त करने के मामले में करियर में मंदी की संभावना दिखाई देती है भौतिक वस्तूओं पर व्याय होने की भी संभावना बन रही है कारुबारी महौल असंतोर जनक हो सकता है प्रेम जीवन में उचित ध्यान देने की आवशकता है रिष्टों में आपसी समझ बूज में कमी आ सकती है पुरानी समस्याओं को फिर से उठने के कारण निराशा और कठोरता सामने रहेगी उससे आप बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ट रह सकते हैं मानसिक तनाओं से स्वास्त में गिर के लिए कोई उपाय करना चाहिए है तो आई हम लोग जानते हैं कि शनी की साड़े साती हो या शनी की धैया हो कौन से ऐसे अचूक उपाय किये जाए जिससे शनी देवता से संबंदित सारे कश्टों से मुक्ति मिल जाए जिस व्यक्ति पर शनी की धैया या साड़े साती हो या फिर कुंडली में शनी की एशु प्रभाव के कारण जो किसी रोग से व्यक्ति पीडित हो अगर वे इन उपायों को आजमाते हैं तो उसे शनी देव की विशेश कृपा प्राप्त होती है और उनके सारे कष्ट दूर हो जाते हैं शनी देवता को यम, काल, दुख, दारिद, तथा मंद कहा जाता है मौजुदा दौर में किसी भी परेशानी, संकट, दुरगटना, आर्थिक नुकसान, अपमान आदी के समय हम उसके मूल में शनी का होना मान लेते हैं लेकिन क्या ये सही है निश्चित तोर पर शनी देवता दंड के स्वामी हैं परन्तु तभी जब आपने कोई गलत कारे किया हो शनी देवता कर्म के देवता हैं और आपके द्वारा किये गए कारे का कर्म का फल आपको अवश्य प्राप्त होता है हाला कि कुंडली में शनी दोष होना शुब नहीं माना जाता शनी दोष से पीड़ित व्यक्ति अकसर तमाम समस्याओं से चाहते हुए भी निकल नहीं पाता है लेकिन इस समस्या का सरल और सहज निदान हमारे शास्त्रों में बताया गया है शनी दोष को दूर करने के लिए कई सारे मंत्रों समेथ सनातनी बहुत सारे उपाएं हैं जिन्हें करके आप भगवान शनी देवता की क्रिपा प्राप्त कर सकते हैं सबसे पहला उपाई यह है कि यदि आप शनी दोष से पीड़ित हैं तो उनके प्रकोप को अगर आप शान्त करना चाहते हैं तो आप उनसे जुड़े हुए सिद्ध मंत्रों का जाप करें नियमित रूप से आपको जाप करना चाहिए शनी देवता की यह मंत्र काफी प्रभावशाली हैं शनी देवता को समर्पित इस मंत्र को श्रद्धा के साथ जाप करने से निश्चित रूप से आपको इसका शुबलाब मिलता है आपको इस मंत्र का जाप नियमित करना चाहिए और अगर आप नियमित नहीं कर सकते तो श 208 बार आपको इन मंत्रों का जाप करना चाहिए सबसे पहला मंत्र है शनी देवता का सूर्य पुत्रो दिर्ग देहो विशालाक्ष शिवप्रिया मंदा चाराह प्रसंद्नात्मा पीडात्मम दहतुमे शनी इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं अगर आप इस मंत्र का जाप नह नमो भगवते शनैशराय सूर्य पुत्राय नमा इस मंत्र का जाप करके भी आप लाब ले सकते इन में से जो भी मंत्र आपको सहज लगे सरल लगे कम समय वाला लगे आपके लाइफस्टाइल में आपकी दिन चरिया में जो एड़्जेस्ट हो जाए उस मंत्र को चुन करके यह सारे मंत्र अपने आप में प्रभावशाली है समान प्रभावे सबका उनका प्रयोग जरूर करें दूसरा उपाय है शनी से जुड़े हुए दोश को दूर करने के लिए या फिर शनी देवता की कृपा प्राप्त करने के लिए महादेव शिव की उपासना बहुती सिद बादा है जो शनी देवता की तरफ से आपको आपके जीवन में मिल रही होती है वो दूर हो जाती है इस उपाय को करने से शनी द्वारा मिलने वाला नकरात्मक परणाम समाप्त हो जाता है बगवान शिव का पंचाक्षर मंत्र नमस्षिवाय है और इसी मंत्र में अगर ओम लगा दिया जाता है तो ये शड़ाक्षर मंत्र हो जाता है ओम नमस्षिवाय है तीसरा उपाय है कि भगवान शिव की तरह ही भगवान शिव के अंचावतार बजरंग बली यानि हनुमान जी की साधना करने से भी शनी देवता से जुड़ी हुई दिक्कतें व्यक्ति को फ कुछ मीठा प्रसाद समर्पित करके अपने लिए कुछ हिस्सा रख करके बाकी आपको प्रसाद जो है वहां आसपास गरीब लोगों को जरूबत मन लोगों को वितरित कर देना चाहिए इसके इलावा हर मंगलवार और शनिवार को ओम हन हनुमते नमा मंतर का 108 बार जाप आ अगला उपाई है कि यदि आपकी कुणली में शनी को लेकर के कोई दोश बन रहा है या फिर शनी देवता की ढईया या साड़े साती आपकी उपर चल रही है तो आप शनिवार के दिन बगएर किसी को बताए अपना काले रंग के रंग का चमडे का जूता या फिर चमडे क चपल मंदर के प्रवेश द्वार पर उतार करके रख करके पहनी हुई चपल जो है उतार करके रख करके चले आईए ध्यान ये रखना चाहिए कि ऐसा करते समय वापिस पलट करके आप न देखें शनी देवता से जुड़ा हुआ ये प्रयोग शनी के कारण हो रही सकरात्मक बदलाव लाता है positive effect आपको ये जरूर देता है दूसरा उपाई है कि यदि मंदर में आपकी चपल या जूता चोरी हो जाए तो आपको उसका दुख नहीं करना चाहिए शोक नहीं मनाना चाहिए क्योंकि जोतेश शास के नुसार ये आपके जीवन में बहुत ही आपके जास्ता होता है दूसरा उपाई है कि शनिवार के दिन जल में कच्चा दूत काले तिल गुड या फिर शक्कर मिला करके या शहद मिला करके पीपल के व्रिक्ष में जल देने से और उसके पास सरसों के तेल का दीपक जलाने से शनी देवता की कृपा मिलती है इस साती और तिल के तेल का दीपक आप जलाएं साती सात महराज दशरत का लिखा हुआ शनी इस्त्रोत जिसे दशरत कृत शनी इस्त्रोत कहते हैं उसका पाठ करने से शनी दोशों में बहुत चमतकारी प्रभाव से आपको लाब मिलता है अन्य उपाई है कि दोनों समय भोजन म काला नमक और काली मिर्च का प्रयोग करना चाहिए जिसके लिए शनी की साड़े साती चल रही हो ढईया चल रही हो या अशुब शनी का योग हो अशुब शनी की महादशा अंतरदशा हो तो ऐसे लोगों को भोजन में सादे नमक की जगा काला नमक और काली मिर्च का प्रय अगला उपाई है कि शनी देवता की अशुब दशा अगर चल रही है तो ऐसी इस्तिती में व्यक्ति को जातक को मास मदिरा का या दुर्व्यसन का सेवन जो भी आदत आपकी है उसको छोड़ देना चाहिए खासतोर पर मास मदिरा का सेवन आपको बिल्कुल भी नहीं करना च शनी देवता के दुश्प्रभावों से मुक्ति दिलाने का बहुती सरल और बहुती शक्तिशाली माद्यम है तो ये आपको जरूर करना चाहिए दूसरा उपाई है कि गर के किसी अंदेरे भाग में किसी लोहे की कटोरी में सरसों का तेल भर करके उसमें एक तांबे का सिक् पानी में भिगो दीजिए और शनीवार को प्राताकाल उन्हें पीस करके गुड़ में मिला करके इसके आठ लड़ू आप बना लें और किसी काले घुड़े को अगर आप अपने हाथ से खिलाएं और ये प्रयोग लगातार आठ शनीवार तक करें तो शनी का कितना भी कोश होगा कितना भी बुरा प्रकॉप होगा वो आपको अपनी कृपा जरूर देंगे और दोशों से मुक्त कर देंगे दूसरा उपाई ये कि शनी के दुश्प्रभावों को दूर करने के लिए शनीवार के दिन काली गाय की सेवा करनी चाहिए पहली रोटी आप अपने भोजन में से उसके लिए निकालिए सिंदूर का तिलक करें गाय के सींग में मौली जिसे कलावा या रक्षा सूत्र कहते हैं उसको बांधें और फिर मोती चूर के लड़ू खिला करके उसको चरण सपर्ष करके प्रणाम करके वापस आएं ये प्रयोग बहुती चमतकारी बहुती सिद्ध प्रयोग है दूसरा उपाई है कि प्रत्यक शनिवार को वट व्रिक्ष में और पीपल के व्रिक्ष के नीचे सूर्योदर से पहले सरसों के तेल का दीपक जला करके शुद्ध कच्चा सूत और धूब दीप आपको वहाँ पर समर्पित करना चाहिए अन्य उपाई के नुसार शनिवार को ही अपने हाथ के नाप का 29 हाथ लंबा काला धागा ले करके उसको पिरो करके उसकी माला बना ले और उसको गले में पहने तो आपको शनी का दोश फिर कभी परिशान नहीं करेगा दूसरा उपाई ये कि यदि शनी की साड़े साती से आप पीड़ित हैं तो शनीवार को अंधेरा होने के बाद पीपल के व्रिक्ष पर मीठा जल अर्पित करके सरसो के तेल का दीपक जिलाएं और पांच अगर बत्तियां वहाँ आपको लगाना चाहिए और वहीं बैठ कर के क्रमशह एक एक करके हनुमान चालेसा भैरव चालेसा और शनी चालेसा का पार्ट करें और फिर उसके बाद पीपल के व्रिक्ष की साथ परिक्रमा करके घर वापिस चले आएं किसी भी प्रकार का दोश होगा उससे आपको मुक्ती अवश्य मिल जाएगी पूरी आस्था और श्रद्धा के साथ शनी चालेसा का नियमित पार्ट करना भी शनी देवता के दोशों से मुक्ती दिलाता है चाहे वो शनी की साड़े साती हो ढईया हो अशुप सनी की महादशा अंतरदशा हो उसमें आपको चमतकारी रूप से प्रभाव मिलता है लाब शनीवार को शनी के मंदर जाकर के शनी देवता को तेल चड़ाना चाहिए हर शनीवार को उडद की जलेबी या कचोडी बना करके अपंग व दरिद्र व्यक्तियों को खिलाने से शनी देवता की कृपा मिलती है लोहे की अंगूठी को मध्यमा उंगली में धारन करें लोग जड़ातू की अंगूठी में जड़वा करके पहनने से शनी देवता के लावदाई प्रभाव में बड़ोतरी की जा सकती है लेकिन रत्न धारन के लिए जैसे मैंने कहा कि किसी जोतिशी को कुण्डली दिखा करके ही आपको दिरने करना चाहिए शनी यंत्र की पूजा करने से भी शनी देवता का आशरवाद मिलता है हर शनीवार को उड़त की दाल, काला कपड़ा, काली, चादर या काला कंबल किसी जरूरतमन व्यक्ति को दान देने से शनी देवता प्रसंद होते हैं संध्या काल के बाद और रात में सोने से पहले उत्तर दिशा की और मुक करके हनुमान चालेसा का पाठ करने से शनी देवता के दुश्प्रभावों को कम किया जा सकता है दूसरे उपाएक नुसार हर शनीवार को बजरंग बली हनुमान जी को आक यानी आंकड़े का फूल जो है उसकी माला बना करके समर्पित करते हैं तो शनी के दोशों में भी उससे कमी आती है अन्य हुपाय के नुसार शनिवार को पवन पुत्र हनुमान जी को तेल सिंदूर का चोला चड़ा करके शनी देवता की अराधना अगर आप इस माध्यम से करते हैं तो शनी देवता के दोशों में कमी आती है भगवान चनी देव को शुब बनाने के लिए शनीवार को काले तिल के लड़ू बना करके गाए और छोटे बालकों में वितरन करना बहुत अच्छा उपाय माना गया है कुपित शनी को शांत करने के लिए सुन्दरकान, बजरंगबान, हनुमान चालेसा का नियमित पाठ करना बहुत ही चमतकारी परणाम देता है शनी का पाठ करते समय आपको कुछ बातें बहुत खास तोर पर ध्यान रखनी चाहिए पाठ करते समय हमेशा आपका मूँ जो है वो उत्तर दिशा की ओर हो तो बहुत अच्छा फायदा मिलता है तामबे के दीपक में तिल या सरसों का तेल भर करके आपको दीपक जलाके पूजा राधना करनी चाहिए हनुमान जैनती अत्वाश शनी मावस्या के दिन हवन आदी करा करके शनी देवता की उपासना करते हैं तो शनी दोशों में चमतकारी रूप से आपको शुभफल प्राप्त होता है तो दोस्तों आशा करता हूँ कि शनी देवता के ट्रांजिट से संबंदित जो आपको मैंने आपका राशिफल बताया और उस अगर कहीं कोई उसका दुश्प्रभाव बन रहा है शनी देवता के गोचर का उसके निवारण के लिए जो उपाई मैंने आपको बताया ये निश दक वीडियोस हम लोग बनाते आ रहे हैं और आने वाले समय में भी बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस आपके लिए आने वाले हैं तो वो आपसे मिस ना हो जाएं इसके लिए आप सब्सक्राइब जरूर करें इसी शुब कामना के साथ की शनी देवता की कृपा आप पर सदैव बनी रहे और शनी देवता का मकर राशी में जो गोचर है अगले ढाई साल के लिए यह आपके लिए शुब हो मुझे आ गया दीजे और देखते रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभावन नमोना रायें जैजै शनी देव अरर मादेव मित्रों आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभावन मेरे चमतकारी उपाई जोतेश वास्तू तंत्रमंत्र दैनिक राशिफल वरत्योहार वैदिक पूजा पार्ट के लिए टेस्ट अब्रेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें साथी गंटी के निशान को भी दबाएं जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए परशान बिलकुल भी ना हो जीवन में यदि समस्या हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है आप अपनी किसी भी व्यक्तिकत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं यानि आप अपनी किसी भी पर्सनल प्राबलम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं तो उसके दो तरीके हैं टेलिफोनिक कंसल्टेशन फोन पे बात करना और दूसरा फेस टू फेस यानि पर्सनल मीटिंग के करना आप हमें फोन के माध्यम से इमेल और वाट्सप के माध्यम से अप्वेंट्मेंट बुक कर सकते हैं हमारा नमबर है 999-0724131 आपको दो नमबर दे रहा हूं इन दोनों नमबर पे वाट्सप अवेलेबल है आप वाट्सप करें 9818300146 यह हमारे ओफिस का दूसरा नमबर है अगर आप हमें इमेल करना चाहते हैं तो आप हमें इमेल कर सकते हैं हमारी इमेल आइडी नोट कर लीजे इस पर आप हमें इमेल भी कर सकते हैं मित्रों आजकल फोन कॉल्स बहुत जादा है और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं फोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं ऐसे में इमेल और वाट्सप करना सबसे बहतर तरीका है धन्यवाद